नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, because आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जो कि आने वाले टाइम में यहाँ पे धमाकेदार डिविडेंड एंड साथ ही साथ में धमाकेदार बायबैक देने जा रहे हैं। ये जो सात स्टॉक्स हैं ये आने वाले टाइम में हमें डिविडेंड एंड बायबैक अनाउंस करते हुए देखने को मिलेंगे एंड साथ ही साथ में इन्होंने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग्स भी ऑर्गेनाइज करी हैं इसी पर्पज से। तो आज की इस वीडियो में इनकी मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने किस किस पर्पज से यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है एंड साथ ही साथ में बताऊंगा बोर्ड मीटिंग्स की डेट्स क्या रहने वाली है एंड साथ ही साथ में बताऊंगा इनके स्टॉक्स के करंट प्राइस क्या चल रहे हैं। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना, because अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इन्हीं सात स्टॉक्स के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना है, कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से हैं सात स्टॉक्स जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार डिविडेंड एंड बायबैक दे सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है पावर ग्रिड एंड कंपनी का जो करंट स्टॉक प्राइस है करंटली टू हंड्रेड थर्टी रुपीज के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फिफ्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है बोर्ड मीटिंग का वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। बोर्ड मीटिंग के अंदर हमें यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस होता हुआ देखने को मिल सकता है एंड साथ ही साथ में कंपनी अपने फाइनेंशियल रिजल्ट्स हमें यहाँ पे बताएगी कैसे हैं। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है कोल इंडिया एंड कंपनी का current stock price currently two hundred forty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सेवन्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। हमें यहाँ पे बोर्ड मीटिंग के अंदर डिविडेंड तो अनाउंस होता हुआ देखने को मिल ही सकता है, साथ ही साथ में हमें यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स भी अनाउंस होते हुए देखने को मिलेंगे और हमें पता लग जाएगा कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स कैसे हैं। एंड साथ ही साथ में आप इस कंपनी को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा, because अगर यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस होता है या फिर डिविडेंड से रिलेटेड कोई भी पॉजिटिव अपडेट आती है तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर एक छोटी सी रैली देखने को मिल सकती है। चलिए बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है E P L limited and company का current stock price currently one hundred and fifty five rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फिफ्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है मान एल्यूमिनियम एंड कंपनी का current stock price currently one hundred and eighty rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फिफ्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो, because अगर यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस होता हुआ हमें दिखा या फिर डिविडेंड से रिलेटेड कोई भी पॉजिटिव अपडेट यहाँ पे हमें निकलती हुई दिखी बोर्ड मीटिंग के अंदर से, तो आप इस स्टॉक को तुरंत परचेज कर सकते हो, because यहाँ पे हमें शॉर्ट टर्म के अंदर काफी अच्छे टारगेट्स मिल सकते हैं। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एमएसटीसी एंड कंपनी का current stock price currently two hundred sixty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइन्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो डिविडेंड एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है A S M tech and company का current stock price currently five hundred thirty three rupees के ऊपर में ट्रेड हो रहा है।
कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है नाइन्थ ऑफ नवंबर को एंड जो पर्पस रहने वाला है वो एक्जैक्टली सेम रहने वाला है डिविडेंड एंड फाइनेंशियल रिजल्ट्स को लेके। चलिए बात करते हैं हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है ऑर्बिट एक्सपर्ट एंड कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस करंटली 180 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है फोर्थ ऑफ नवंबर को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो बायबैक एंड क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। हमें बोर्ड मीटिंग के अंदर क्वार्टरली रिजल्ट्स तो पता लग ही जाएंगे कैसे एंड ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है कि अच्छे ही होंगे रिजल्ट्स एंड साथ ही साथ में कंपनी यहाँ पे बायबैक अनाउंस करती हुई हमें देखने को मिल सकती है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो बिकॉज अगर यहाँ पे हमें बोर्ड मीटिंग के अंदर बायबैक से रिलेटेड कोई भी पॉजिटिव अपडेट या फिर बायबैक अनाउंस होता हुआ देखने को मिला तो डेफिनेटली हमें स्टॉक के अंदर प्राइस के अंदर भी काफी अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना यही सात स्टॉक्स थे जो कि आने वाले टाइम में धमाकेदार डिविडेंड एंड बायबैक दे सकते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।